नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य के हर एक दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था पेंशन धारकों को होली का तोहफा दिया गया है। लाभार्थियों के बैंक खाते में पेंशन राशि तीन हजार रुपये, छः हजार रुपये और यहाँ तक कि नौ हजार रुपये पेंशन राशि भी बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफर कर दी गई है। ये लाभ पेंशन धारकों को दिया गया था। जिनकी पेंशन राशि रुकी है उनको भी पेंशन राशि दी गई है और जिनकी यहाँ पर नौ महीने की पेंशन राशि रुकी थी तो उनको भी ये पेंशन का लाभ दिया गया है। इसका हम आपको एक लाइव प्रूफ भी दिखाने जा रहे हैं, फिर आप भी इसी प्रकार से अपना नाम देख सकते हैं, क्या आपको रियली में ही ये पैसे मिले हैं। यदि लिस्ट में आपका नाम शामिल है लेकिन बैंक खाते में पेंशन राशि नहीं पहुंच रही है तो आपको यहां पर क्या कार्य करने होंगे, कैसे आप अपना नाम चेक कर सकते हैं, डिटेल वाइज में सभी जानकारी आपको मिलने वाली है। चाहे आपकी पेंशन आ रही हो या फिर अभी तक आपकी पेंशन रुकी हुई है तो वह भी आप अपनी पेंशन कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इसकी भी जानकारी आपको दी जाएगी। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन किया हुआ है। आपको भी इसी प्रकार से अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। आज के टाइम में सभी के पास एंड्रॉयड बड़ा फ़ोन है। तो यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है यूपी पेंशन, क्योंकि आज हम बात करें उत्तर प्रदेश पेंशन योजना 2023 के बारे में, तो आपको यूपी पेंशन सर्च करना है। सर्च होने के बाद यहाँ पर आ जाना है आपको यूपी पेंशन स्कीम। देखिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया हमारे सामने इस प्रकार से अगला पेज यहाँ पर ओपन हो चुका है। आप देख सकते हैं एकीकृत सामाजिक पेंशन पोर्टल पर हम आपको यहाँ पर लेकर आ चुके हैं। अब इनमें से देखिए आप किसी भी पेंशन का लाभ ले रहे हो, वृद्धावस्था पेंशन का, निराश्रित यानी कि विधवा या तलाकशुदा पेंशन का, divyangpension योजना का या फिर कुष्ठ अवस्था पेंशन योजना का, आप जिस भी पेंशन का लाभ ले रहे हैं आपको उस पर क्लिक करना है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझाने के लिए, रास्ता दिखाने के लिए हम यहाँ पर किसी एक पर क्लिक करते हैं। देखिए सभी के नीचे योजना का विषय लिखा है, योजना के विषय में, तो आपको इस पर ही क्लिक करना है। हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं योजना के विषय पर, आपको उस पर क्लिक करना है आप जिस पेंशन का लाभ ले रहे हैं।
नमस्कार एकीकृत पेंशन पोर्टल समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको लिखी मिलेगी पेंशन सूची दो हज़ार बाईस तेईस लेटेस्ट है, तो आपको इसी पर क्लिक करना है।
नमस्कार एकीकृत पेंशन पोर्टल समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
तो क्लिक होने के बाद आपके सामने इस प्रकार से अगला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर होने के बाद इसमें से देखिए उत्तर प्रदेश में टोटल 75 यानी कि पिछहत्तर जनपद है, जिले हैं, तो इसमें से जो भी आपका ज़िला है आपको उसका चुनाव कर लेना है। हम यहाँ पर आपको रास्ता दिखाने के लिए किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। हमने क्लिक किया, हमारे सामने जो अगला पेज है वह भी ओपन हो चुका है।
इंटरफेस नया ओपन हो चुका है। अब यहाँ ने यहाँ आने के बाद देखिए, यदि कोई व्यक्ति गांव का पेंशन धारक है ग्रामीण क्षेत्र का, तो यहाँ से उन्हें अपना विकास खंड का चुनाव करना होगा। और यदि कोई पेंशन धारक शहर में रहता है तो उनको यहाँ पर अपना नगर निकाय का चुनाव करना होगा। जब आप लिस्ट में स्वयं देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। तो यहाँ पर हम किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं, आपको उस पर क्लिक करना है आप जिस भी यहाँ पर सरकार से पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं। हमने क्लिक कर लिया है, हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। पेज ओपन होने के बाद अब यहाँ से आपको क्या करना है, जो भी आपका ग्राम पंचायत है आपको अपने ग्राम पंचायत का भी इसी प्रकार से चुनाव कर लेना है। अब जैसे हम यहाँ पर चुनाव कर लेते हैं, आपको भी इसी प्रकार से चुनाव कर लेना है। अब देखिए हम आ, किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं, आपको उस पर क्लिक करना है आप जिस पेंशन का लाभ ले रहे हैं, यानी कि जो आपका आ, ग्राम पंचायत है। अब देखिए यहाँ पर हम किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं, हमने क्लिक किया, हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए इस ग्राम पंचायत में केवल एक ही गांव यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ से आपको देखिए, यदि आप इस लिस्ट में नाम देखेंगे तो हो सकता है इस लिस्ट में आपका नाम शामिल हो, और यदि आपकी पेंशन रुकी हुई है, आपने सभी डॉक्यूमेंट अपने जमा कर करा दिए हैं, अब कोई भी गलतियाँ नहीं है, तो आपको यहाँ पर देखना है। दोस्तों आपकी पेंशन आ रही है या फिर नहीं आ रही है, अब आपको इनसे कोई मतलब नहीं है। आपको इस कॉलम में नहीं देखना है, ना तो आपको पहले में देखना है ना दूसरे में देखना है, देखना है आपको केवल और तीसरे कॉलम में ही। देखिए आपको इस कॉलम में देखना है, यहाँ पर क्वार्टर थर्ड आपको लिखा मिलेगा, क्वार्टर थ्री, और यहाँ पर देखिए कुल पेंशन आपके गांव में कितने हैं। देखिए यहाँ पर तो ट्वेंटी फाइव दिखा गया है, आपके गांव में कितने हैं हमें मालूम नहीं है। अब यहाँ पर आपको क्लिक करना है। देखिए हमने ट्वेंटी फाइव पर क्लिक किया, हमारे सामने जो अगला पेज है वह ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। देखिए ध्यान से समझिएगा, ये बहुत ही ज़रूरी जानकारी है आप सभी पेंशन धारकों के लिए। अब यहाँ पर देखिए हमने स्क्रॉल डाउन किया, सबसे पहले आपको क्या करना है, मान लीजिए देखिए ये आपका नाम है, सपोज कीजिए ये आप एक पेंशन धारक है, ये आपका नाम है। यहाँ पर यहाँ पर आपके पिता, पति या माता जी का नाम देखने को मिलेगा। आप किस वर्ग में आते हैं, जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी, आप महिला है या पुरुष है, ये आपको अच्छे से देख लेना है। बहुत ऐसा होता है, बहुत से पेंशन धारक गलतियाँ होने की वजह से उनको इन्हीं कारणों की वजह से पेंशन नहीं दी जाती है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर है दिया गया है या फिर नहीं दिया गया आपको मालूम होगा। यहाँ पर पेंशन का पता दिया गया है। यहाँ पर धनराशि देखिए, किसी को तीन हज़ार रुपये दिए गए हैं, किसी को नौ हज़ार रुपये पेंशन राशि दी गई है। यहाँ पर आप देखिए बैंक का नाम अपना देख सकते हैं, जिस बैंक में आपका बैंक खाता है। यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर चेक कीजिए, क्या आपका ये अकाउंट नंबर लगा हुआ है या फिर कोई गलतियाँ हो रही है। यहाँ पर अपनी ट्रांजैक्शन इसे देखिए पेमेंट लिस्ट कर दी गई है। अब देखिए मान लीजिए ये डिटेल सारी आपकी है, आपके नाम के सामने जो नंबर है ये आपके पेंशन रजिस्ट्रेशन संख्या नंबर है। आपको किसी कॉपी में नोट डाउन कर लेना होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही भविष्य में काम आने वाली चीज़ें हैं ये आपका पेंशन का रजिस्ट्रेशन नंबर। तो यहाँ पर अब आप देखिए, देखिए हम आपको बता रहे हैं तीन हज़ार रुपये दिए गए हैं सरकार द्वारा, नौ नौ हज़ार रुपये दिए गए हैं। देखो इनको भी नौ हज़ार रुपये दिए गए हैं, इनको भी नौ हज़ार रुपये दिए गए हैं, फिर तीन तीन हज़ार रुपये पेंशन राशि दी गई है। अब यहाँ पर हम और स्क्रॉल डाउन करते हैं। अब देखिए किसी को छः हज़ार रुपये दिए गए हैं, छः हज़ार रुपये दिए गए हैं। फिर हम और नीचे चलते हैं, तीन तीन हज़ार रुपये दिए गए हैं, तीन हज़ार रुपये हैं, तीन हज़ार रुपये हैं। फिर से देखिए नौ, माफ़ कीजिएगा, छः हज़ार रुपये दिए गए हैं इन पेंशन धारकों को। यहाँ से फिर हम और नीचे चलते हैं। देखिए इस गाँव में केवल ट्वेंटी फाइव व्यक्तियों को pension दी गई है, यानी कि अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की। आपके गांव में कितनी pension राशि लाभार्थियों दी गई है हमको मालूम नहीं है। आप इसी प्रकार से लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। तरीका हमने आपको समझा दिया, आपको मालूम हो जाएगा कि आपके बैंक खाते में सरकार द्वारा कितनी pension राशि ट्रांसफ़र कर दी गई है। अब देखिए, आप ये सोच रहे होंगे कि लिस्ट में हमारा नाम है, तो देखिए जिन व्यक्तियों का क्वार्टर थर्ड में लिस्ट में नाम है उनको pension दी जाई दी गई है और आप उन्हीं के बैंक खाते में pension राशि ट्रांसफ़र कर दी गई है। जिसको यहाँ पर अभी मालूम नहीं है तो अपने बैंक में जाइए और यहाँ पर update करा दीजिए अपने पासबुक को, आपको मालूम हो जाएगा कि किस तारीख में आपकी pension राशि बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र की गई है। यह लाभ विधवा महिला को दिया गया है, तलाकशुदा महिलाओं को, वृद्धावस्था पेंशन धारकों को और डिसेबिलिटी यानी कि जो विकलांग है, दिव्यांग है या फिर कुष्ठ कुष्ठ अवस्था pension रोग से पीड़ित व्यक्ति हैं, कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति हैं, तो उनको भी यह लाभ pension का दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दोस्तों 28 फरवरी में भी देखिए 28 फरवरी 2023 में सरकार द्वारा pension ट्रांसफ़र की गई है। यहाँ पर लाभार्थी को यह लाभ दिया गया है, दीपा यानी कि होली का तोहफा सरकार द्वारा pension धारकों को दिया गया है। और देखिए जिन pension धारकों को यहाँ पर अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर महीने की pension नहीं मिली, अब यहाँ पर देखिए आपको pension दे दी जाएगी, लेकिन आपको अपनी pension का ekyc कराना होगा, अपना Bank kyc कराना होगा। अब जिस भी pension धारक के एप्लीकेशन फॉर्म में कोई भी गलतियाँ हो रही है, मान लीजिए आपके नाम में, स्पेलिंग्स में, मात्राओं में, आप मेल है या फीमेल है, अकाउंट आपके अकाउंट नंबर में, तो आपको इन सल, इन सभी चीज़ों का संशोधन कराना होगा। ये हमने प्रीवियस वीडियो में बताया गया है कि किन डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता होने वाली है और कहां पर जाकर आपको जमा करनी है। तो दो, दोस्तों आपको ये सभी जानकारी देख लेनी है। आप अपनी pension ठीक करा सकते हैं और अपनी pension समय समय से भविष्य में प्राप्त कर सकते हैं। ekyc सभी pension धारकों को कराना अनिवार्य है, जो नहीं कराएगा उनको pension नहीं दी जाएगी। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। देखिए उत्तर प्रदेश राज्य से अलावा यदि आप किसी और अन्य राज्य के pension धारक हैं, मान लीजिए हरियाणा, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर या फिर उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जिस भी आप राज्य के pension धारक है भारत में से आपकी pension आने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी समस्या है, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, आपको भी सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन ये करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।